नमस्कार दोस्तों, एमपीपीएससी फॉरेस्ट सर्विस का जो मेंस है अभी, उसमें जो यूनिट थ्री है जिसमें फॉरेस्ट पॉलिसी और फॉरेस्ट जो लॉ है उनसे रिलेटेड बातें हैं, तो उस पर हमने एक एमसीक्यू की सीरीज बनाई है और इस सीरीज को बनाने के दो उद्देश्य हैं। पहला कि जो फॉरेस्ट पॉलिसीज हैं उनको हम बहुत अच्छे से समझ पाएं, प्लस जो भी सरकार ने समय समय पर फॉरेस्ट एक्ट्स बनाए हैं, जैसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है या एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है, उनके क्या सेक्शंस हैं, वो क्या कहना चाहते हैं और किस तरह के क्वेश्चंस जो है वो आपको पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मुझे लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और एग्जाम में संभवतः आपको काफ़ी इससे क्वेश्चंस बन सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। चलिए, तो पहला जो क्वेश्चन है इसमें हमारा वो है वन अधिकार अधिनियम 2006 की किस धारा के तहत वन अधिकारों के धारकों के कर्तव्यों का वर्णन किया गया है? धारा चार, धारा पांच, धारा छह या धारा सात। तो एक्चुअल जो इसका आंसर है वो है धारा पांच, ये आपको याद रखिएगा। अब इसमें आपको तीन चीजें याद रखना है। पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जो एक्ट है, इस एक्ट का नाम वन अधिकार अधिनियम नहीं है। ये सामान्य हम एक आम बोलचाल की प्रॉपर्टी में जो है वो वन अधिकार अधिनियम बोलते हैं। इसका नाम है अनुसूचित जाति और अन्य परंपरागत वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम। तो ये याद रखिएगा, जब आप इसको लिखेंगे तो यहाँ पर आप अनुसूचित जाति पूरा पूरा आप लिखिएगा, अनुसूचित जाति और अन्य परंपरागत वन निवासी, कोष्टक में लिखिएगा वन अधिकारों की मान्यता, क्योंकि कई बार ऐसा प्रश्न भी देखा गया है जब S C S T act था एमपीपीएससी में, तो वो ये एक्ट कैसे लिखा जाता है ये भी पूछा जा सकता है ना। तो वन अधिकारों की मान्यता को कोष्टक में लिखिएगा और फिर उसके बाद लिखिएगा अधिनियम। तो ये अधिनियम जो है वो 2006 में भारतीय संसद के द्वारा पास, पास किया गया। तो इसी अधिनियम के अंदर एक चैप्टर है, चैप्टर थ्री, यानी अध्याय जो है वो तीन है। उस अध्याय तीन के अंदर धारा पांच जो है वो वन अधिकार के जो धारक हैं, मतलब वो लोग जिनको हमने वनों के अधिकार दे रखे हैं, उनकी भी कुछ हमने इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज या कुछ ड्यूटी जो है वो बना दी कि भाई अगर आपको वन अधिकार मिले हैं तो आपके भी कुछ दायित्व होंगे। तो धारा पांच में उनके जो दायित्व दिए गए हैं उसमें ये साफ कहा गया है कि भाई आप जब वन में रहोगे तो वहां की जो जैव विविधता, मतलब क्या क्या करोगे वहां उन अधिकारों के तहत। तो पहला तो यह है कि आपको वहां की जैव विविधता का संरक्षण करना है, यानी टेक्निकल कहा जाए कि बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना वनवासी जो है उनकी पहली प्राथमिकता है। तो जैव विविधता का क्या करें हम वहां पर संरक्षण करें। दूसरा, वहां का जो इकोलॉजिकल सिस्टम है जिसको अपन पारिस्थितिक तंत्र बोलते हैं, या जो संवेदनशील क्षेत्र है वहां पर अगर कहा जाए सेंसिटिव जोन जो है वहां पर, उनको आप संरक्षित करो।
वहां के जो जल स्रोत हैं जंगल जंगल और उसके आसपास के क्षेत्र के, उनको आप संरक्षित करो। ये मतलब उसमें वन्य जीवों का संरक्षण करो। यानी हम ये कह सकते हैं कि धारा तीन में हमने ये कहा कि भाई आपको वन जीवों का संरक्षण करना है, वनों की जैव विविधता का संरक्षण करना है, वहां के जल स्रोतों का संरक्षण करना है, ठीक है, या अगर कहा जाए कि वहां के पारिस्थितिक या संवेदनशील जो क्षेत्र हैं उसको संरक्षित करना है, ये सब जो है वो अगर कहा जाए इसमें, तो ये एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है और बहुत रोल प्ले कर सकता है। तो धारा पांच को तीन तरह से करके जाइएगा। एक तो सेक्शन में क्या लिखा है वो तो यहाँ दिख ही गया कि वन धारकों के कर्तव्य, लेकिन जो कर्तव्य हैं उनको चार हिस्सों में डिवाइड किया गया, five A, five B, five C, five D. आप जो है वो कम से कम जो है फाइव ए और फाइव बी, क्योंकि फाइव ए में जो है वो वाइल्ड लाइफ और बायोडाइवर्सिटी की बात है, और फाइव बी में जो है वो इकोलॉजिकल सिस्टम की बात है, यानी पारिस्थितिक तंत्र या संवेदनशील क्षेत्रों की बात है। तो ये एक हेल्दी क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। चलिए अगले की ओर बढ़ जाते हैं। अब अगला क्वेश्चन जो है वो है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के संदर्भ में या वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? मुख्य वन्य जीव संरक्षक की नियुक्ति धारा चार, ये बिल्कुल सही है। राज्य वन्य जीव बोर्ड बोर्ड के कर्तव्य धारा आठ, ये भी सही है। अभ्यारण्यों की सुरक्षा धारा सोलह का, ये गलत है। और कंपनियों द्वारा अपराध, जो कंपनियां हैं उनके द्वारा अपराध धारा अट्ठावन, ये भी सही है। तो एक्चुअल गलत क्या है इसके अंदर, पहले तो देख लें कि अभ्यारण्यों की सुरक्षा के बारे में जो प्रोविजन है धारा सोलह का के अंतर्गत नहीं। अब आप कहोगे कि ये एक्चुअल है क्या, तो देखिए समझिए ध्यान से कि जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो पास हुआ था 1972, उसमें कई बार अमेंड हुआ। लास्ट इसका जो इंपॉर्टेंट अमेंड था वो कब था, 2003। तो 2003 का जो अमेंडमेंट था उस अमेंडमेंट में इसमें बहुत सारे नए अगर कहा जाए कि सब जो है वो सेक्शंस जोड़े गए, और उन्हीं में से जो है वो अगर कहा जाए एक है 18A, यानी इसका आंसर 16 का नहीं है, क्या है 18A, जिसमें कहा गया प्रोटेक्शन ऑफ सेंचुरी, अभ्यारण्यों की सुरक्षा, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, प्रोटेक्शन ऑफ सेंचुरी। तो प्रोटेक्शन ऑफ सेंचुरी है प्लस 18B में अपॉइंटमेंट ऑफ कलेक्टर है, ठीक है, यानी कलेक्टर की नियुक्ति के बारे में भी प्रावधान है कि भाई कलेक्टर को क्या जो है वो अधिकार होंगे, कैसे होंगे। तो एक तो आपको दो चीजें याद रखने को यहाँ पर याद रखना है। पहला जो है वो आपको याद रखना है कि जो एक्ट ओरिजिनल था वो 72 में बना, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, ठीक है। फिर बाद में इसमें अमेंडमेंट भी हुए, जैसे 1991 में अमेंड हुआ, और अभी जो अमेंड वाला एक्ट है वो कब का है, 2003 का एक्ट है। तो 2003 में जो है वो वन मतलब अभ्यारण्यों की सुरक्षा का जो है वो इसके अंदर जो मतलब उपबंध है वो जो है वो जोड़ा गया। तो एक हेल्दी क्वेश्चन है, मुझे लगता है कि पूछा जा सकता है।
अगला है, भारत में वन महोत्सव का आयोजन का श्रेय किसे दिया जाता है? शांति स्वरूप भटनागर, कन्हैया लाल मुंशी, खुर्शीद अहमद खान या महेंद्र सिंह रंधावा। तो इसमें दो प्रश्न हैं। देखो, भारत में जो वन महोत्सव है या वन जीव सप्ताह है, उन सबको शुरू करने में वनों से संबंधित जो भी बातें हैं उसको शुरू करने में सबसे बड़ा नाम जो था वो थे महेंद्र सिंह रंधावा। ये हमेशा एक जो है वो आप याद रखिएगा, बहुत बड़ा आ, नाम जो है वो माना जाता है महेंद्र सिंह रंधावा का। उनको एम एस रंधावा भी जो है कहा जाता है। तो एम एस रंधावा ने प्रयास शुरू किया और 20 से 27 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में पहली बार जो है वो एक आ, आ, मतलब ट्री प्लांटेशन वीक के रूप में जो है वो प्रक्रिया शुरू की। बाद में इसको एक सिस्टमेटिक अगर कहा जाए, जुलाई का जो फर्स्ट वीक है उसको एक सिस्टमेटिक रूप से हम वन महोत्सव के रूप में जो है मनाए, तो वो करा था उस समय के जो है वो अगर कहा जाए कि एग्रीकल्चर एंड फूड मिनिस्टर या फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्टर, उनका नाम था कन्हैया लाल मुंशी। तो दोनों बातें अलग अलग है, ध्यान से समझिएगा। आयोजन का श्रेय तो गया महेंद्र सिंह रंधावा को। पहला जो आयोजित कराया यानी पहले वन महोत्सव का उद्घाटन किसने करा, तो वो के एम मुंशी ने जो है करा। ये अपने को याद रखना है, के एम मुंशी का नाम। और कोई पूछेगा कि उस समय के एम मुंशी कौन थे, तो minister of food and agriculture के पोस्ट पर थे। और तब से जो है वो हम जुलाई का जो अभी फर्स्ट वीक आपने देखा होगा वो हम जो है वो वन महोत्सव के रूप में मनाते हैं। उसको भी याद रखने, रटना नहीं है। देखिए, जुलाई में ही टेक्निकली भारत में मानसून एंटर होता है, और जब भारत में मानसून एंटर होगा तो सीधी सी बात है कि उस वो एक सबसे अच्छा समय है कि घर में जो हमारे बीज रखे हुए हैं, सीड्स रखे हुए हैं, उनको अगर हम कहीं ले जाकर लगा दें, गाड़ दें, तो उनसे वृक्ष या जो है वो पेड़ों के बनने की संभावना बहुत रहती है। तो हमारे पूर्वज तो बहुत समझदार थे, हम उतने नहीं हैं। वो क्या करते थे, साल भर में जो बीज इकट्ठे करते थे उनको रास्ते में बिखरा देते थे, खेतों में बिखरा देते थे, तो उनसे ही जो पेड़ हैं आज उन्हीं के फल हम खा रहे हैं। तो इस तरह से जो है वो जुलाई में, ध्यान रखिएगा ना, वन महोत्सव कब चलेगा, जुलाई फर्स्ट वीक। अब इसमें एक क्वेश्चन जो है वो सबसे ज्यादा आपका गलत होगा, वो भी मैं बता दूं। वन्य जीव सप्ताह एक अलग चीज, वन्य जीव सप्ताह ये भी बता देते हो ना, यानी वाइल्ड लाइफ वीक। हम जो है वो वन्य जीव नहीं, वन महोत्सव की बात करें तो वन्य जीव सप्ताह जो है, यहाँ लिख दे रहा हूं, वो मनाया जाता है अक्टूबर के फर्स्ट वीक में, यानी दो से आठ अक्टूबर तक मनाया जाता है। तो दोनों बातें वहां देख लेना कि प्रश्न क्या पूछ रहा है। ऐसा तो नहीं कि वन्य जीव सप्ताह पूछ रहा है तो पता चले वन्य जीव सप्ताह पूछ रहा है और उठाकर तुमने जो है वो ये वाला लगा के आ गए वन महोत्सव वाला, तो गलत हो जाएगा क्वेश्चन। तो वन्य जीव यानी वाइल्ड लाइफ वीक हो गया आपका दो से आठ अक्टूबर, और जो है वन महोत्सव, इंग्लिश में वन महोत्सव को वन महोत्सव ही बोलेंगे, वो हो गया यहाँ पर। बड़ा नाम क्या है, हो गया आपका एक महेंद्र सिंह रंधावा, और दूसरा जो नाम हो गया कन्हैयालाल मुंशी। दोनों ही क्वेश्चन जो है वो हेल्दी हैं, एग्जाम के हिसाब से पूछे जा सकते हैं।
अब अगला आता है राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन में निम्न में से किस तरह के वनों का वर्गीकरण नहीं किया गया। तो देखिए एक्चुअल क्या हुआ कि जब भारत स्वतंत्र हुआ उसके बाद ये पहली जो है वो फॉरेस्ट पॉलिसी थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, भारत की स्वतंत्रता के बाद 1952 में ही पहली फॉरेस्ट पॉलिसी बनी। उस फॉरेस्ट पॉलिसी में हमने वनों को चार तरह से क्लासीफाई कर दिया। फर्स्ट अगर कहा जाए प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, है ना, कोई पूछेगा कि भाई पहले जो है वो कौन से फॉरेस्ट थे, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट कर दिए गए। दूसरे जो थे वो कौन से कर दिए, उनको नेशनल फॉरेस्ट कहा गया, ठीक है, जिनको राष्ट्रीय वन के नाम से जाना गया। तीसरे जो थे उनको अपन बोलते थे विलेज फॉरेस्ट, यानी ग्राम वन, ठीक है, या ग्रामीण वन। और चौथे थे उनको बोलते थे ट्री लैंड, चौथा वाला था, यानी ये वाला जो है वो इसमें क्या है, गलत है, क्योंकि इसकी जगह जो है वो क्या आना चाहिए था, ट्री लैंड, ये याद रखिएगा ना। इसमें क्लासिफिकेशन क्या हो गया, ट्री लैंड्स, हिंदी में क्या बोलेंगे, वृक्ष अगर कहा जाए वन, ये अगर कहा जाए यहाँ, तो इसके लिए जो है वो अगर कहा जाए ये प्रावधान था। और इस तरह से परिवर्तीय वन नाम की कोई जो है वो प्रक्रिया इसमें हमको 1952 की जो पॉलिसी है उसमें देखने को नहीं मिलती। फिर उसके बाद आपने देखा होगा कि वो 52 की पॉलिसी जो है वो सरकार ने संशोधित करी 1988 में, ठीक है, ये इतना अपने को याद रखना है। तो ये भी एक जैसे कहा जा सकता है कि एक हेल्दी जो है वो क्वेश्चन हो सकता है। अगला है जैव विविधता, ये भी अच्छा हेल्दी क्वेश्चन है। jaiv vividhta adhiniyam 2002 के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक है, यानी biodiversity act 2002 के बारे में कौन सा जो कथन है वो सत्य नहीं है। पहला, इस अधिनियम की धारा 8 के तहत राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना की गई, ठीक है, ये पहला, तो ये तो बिल्कुल सही है कि वास्तव में इसके जो धारा 8 के तहत राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना की गई। दूसरा, इस अधिनियम की धारा 12 के तहत राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण के अधिवेशन के बारे में प्रावधान है, ये भी सही है। इस अधिनियम की धारा 23 के तहत राज्य जैव विविधता बोर्ड की स्थापना के बारे में प्रावधान है, ये गलत हो। क्यों? क्योंकि ये वाला जो है, ये आप याद रखिएगा, ये जो एक्ट है, इस एक्ट में एक चैप्टर है यानी अध्याय, वो अध्याय है 6, ठीक है, अध्याय का नाम क्या है, चैप्टर का 6। उस 6 नंबर के चैप्टर में है धारा 22, और धारा 22 कहती है कि राज्य जैव विविधता बोर्ड का गठन कैसे हो, ठीक है, यानी स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के बारे में सेक्शन 22 में है, ना कि सेक्शन जो है वो 23 में, तो ये गलत हो गया। और इस अधिनियम में धारा 27 के तहत राष्ट्रीय जैव विविधता निधि के बारे में प्रावधान है, तो ये भी बिल्कुल जो है वो सही है। तो अब इसके बारे में थोड़ा सा दो तीन बातें हमको जो है वो पता होना चाहिए जब भी हम बायोडाइवर्सिटी की या बायोडाइवर्सिटी एक्ट के बारे में जो है वो बात करते हैं। पहला तो देखिए, ये हमेशा याद रखिएगा कि बायोडाइवर्सिटी का मतलब है किसी क्षेत्र विशेष में पशु पक्षी, और वहां के जो है वो प्लांट, मतलब फ्लोरा फोना जिसको कहें, पादप और जीवों की विविधता को बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि भारत में सबसे समृद्ध बायोडाइवर्सिटी वाला क्षेत्र जो है वो वेस्टर्न घाट है। तो जब ग्लोबल वार्मिंग आना शुरू हुई और क्लाइमेट पर उसका असर दिखना शुरू हो गया, तो सबसे ज्यादा उसका असर बायोडाइवर्सिटी पर ही पड़ा। जैसे अगर कहा जाए कि अभी हमने जो है जो पांच जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट किया, तो उसमें यही बात निकल रही है कि सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी खत्म हुई। तो हर देश से ये उम्मीद की गई कि आप बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई प्रयास करो यहाँ पर। और बायोडाइवर्सिटी को प्रयास जो है वो अगर कहा जाए कि के लिए जो है वो प्रयास हुआ, तो भारत ने एक बकायदा जो है वो 2002 में नेशनल बायोडाइवर्सिटी Act या राष्ट्रीय जैव विविधता अधिनियम जो है वो पास किया, और उस एक्ट के तहत एक नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी बनाई 2003 में। ये बिल्कुल जो है वो अगर कहा जाए, याद रखिएगा कि ये अथॉरिटी 2003 में बनी, और एक्ट कब जो है वो अगर जो है वो कब आया था, एक्ट आया था 2002 में। ये सबसे ज्यादा जो है वो क्वेश्चन आपका खराब होगा जब भी, क्योंकि ज्यादातर लोगों ने ये पढ़ रखा है कि भाई बायोडाइवर्सिटी जो है वो अगर जो एक्ट है वो 2002 का है, तो निश्चित रूप से अथॉरिटी भी कब की होगी, 2002 की ही होगी। तो बस इसमें जो है वो हमारी कोई जो है वो गलती ना हो, वो आप याद रखिएगा। मुझे लगता है कि एक क्वेश्चन आपका हेल्दी तैयार हो सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है अगला क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन है <clears throat> राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना 1 अक्टूबर 2003 को की गई, ये बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का प्रधान कार्यालय चेन्नई में है, ये तो एक्ट में ही लिखा हुआ है कि इसका प्रधान कार्यालय चेन्नई में है। जनरली बहुत कम ऐसे एक्ट होते हैं जिसमें ये लिखा होता है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ होगा, उसमें ये लिखा रहता है कि सरकार ये तय कर सकती है कि उसका मुख्यालय कहाँ हो या कहाँ उसकी बैठक हो, पर इसमें प्रधान कार्यालय की चेन्नई की जानकारी है। तीसरा, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन आता है, ये भी सही। चौथा, वर्ष 2002 में बनाए गए जैव विविधता नियमों के तहत ये प्राधिकरण कार्य करता है, ये गलत है। एक्चुअल ये प्राधिकरण कार्य करता है 2004 में बनाए गए नियमों के तहत, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। हमेशा याद रखिए, जिस साल कोई एक्ट बनता है सेम ईयर कभी उसका रूल नहीं बनेगा या उसके लिए नियम जो है वो नहीं बनेंगे। तो नियम बनाए गए इसके लिए अगर कहा जाए 2004 में, ये ठीक है, जो कभी कोई पूछेगा कि भाई जो नियम जो है वो कब बनाए गए थे, 2004 में बनाए गए थे, वही नियम जो है वो आज भी चल रहे हैं। तो इसमें दो तीन बातें आप याद रखिएगा। देखिए क्या हुआ, इसमें एक छोटी सी एक स्टोरी सुनाता हूं आपको जो एग्जाम में आ सकती है। 1992 में जो एनवायरमेंट कॉन्फ्रेंस हुई थी रियो डे जेनेरियो में, ठीक है, उसको रियो कॉन्फ्रेंस के नाम से जो है वो जाना जाता है। तो <clears throat> इस कॉन्फ्रेंस में सभी देशों से उम्मीद की गई थी।
कि वो पर्यावरण और वन्य जीवों के संरक्षण के लिए जो है वो अपने अपने स्तर पर जो है वो प्रयास करें। और फिर उसके उस इस कॉन्फ्रेंस में कन्वेंशन आया जो उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लागू कर दिया। तो सबसे कहा रियो कॉन्फ्रेंस में कि भाई अपने अपने स्तर पर बनाओ। भारत ने भी प्रयास किया, लेकिन उस समय कुछ परिस्थितियां ऐसी बनी नहीं कि हम इसको बना पाए। संभवतः एक कारण ये भी हो सकता है कि 1992 से 96 का जो समय था भारत की अर्थव्यवस्था के लिए भी बड़ा अनुकूल नहीं था, समस्याएं बहुत थी। बाद में राजनीतिक अस्थिरता भी देश के अंदर बहुत रही। यहाँ पर अगर कहा जाए कि स्टेबल गवर्नमेंट नहीं थी, किसी भी पार्टी के पास मेजोरिटी नहीं थी। तो फिर बाद में जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे, उस समय जो है वो ये एक्ट जो है वो बायोडाइवर्सिटी एक्ट जो है वो हमने लेकर आए थे। तो ये जो है वो याद रखिएगा, भारतीय गणराज्य के तिरपनवें वर्ष, ये भी प्रश्न आ सकता है किस वर्ष, तिरपनवें वर्ष जो है वो इस अधिनियम को जो है वो पारित किया गया था। बायोडाइवर्सिटी अच्छा एक्ट है, भारत में जैव विविधता के संरक्षण में इसमें बहुत सारी पावर इस एक्ट के तहत जो है वो दी गई। तो तीनों सही हैं, चौथा गलत है यहाँ पर अगर कहा जाए रूल वाला। <clears throat> अगला है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के संदर्भ में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? जो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986, उसके रिस्पेक्ट में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? पहला, राष्ट्रीय हरित अधिकरण को अपील पांच का, ये बाद में जुड़ा, ये बिल्कुल सही। ओरिजिनल जो एक्ट था छियासी का, उसमें नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में अपील के लिए प्रोविजन नहीं था। नहीं तो आप सोचो कि यार एनजीटी तो अभी 2010 में आया, एक्ट 86 का है, ये तो हो ही नहीं सकता। नहीं, एक्ट तो अमेंड हो गया ना, संशोधन तो होता है, इसमें भी संशोधन हुआ। दूसरा है सरकारी विश्लेषकों की रिपोर्ट धारा तेरह, ये गलत है, ठीक है, ये जो है वो गलत है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो सरकारी विश्लेषक है, यानी अगर कहा जाए गवर्नमेंट, जो अगर कहा जाए कि जो एनालिस्ट थे, तो गवर्नमेंट एनालिस्ट जो होते हैं उनकी रिपोर्ट के बारे में इसमें जो है वो प्रावधान है धारा चौदह में। सरकारी विश्लेषक कौन होगा वो प्रावधान है धारा तेरह में, ये ध्यान रखिएगा, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है कि जो गवर्नमेंट जो है वो एनालिस्ट तो होगा, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं गवर्नमेंट एनालिस्ट, ये है तेरह में, और गवर्नमेंट एनालिस्ट की रिपोर्ट कि वो क्या रिपोर्ट जारी करेगा देखने के बाद, पता करने के बाद, वो है धारा चौदह में, तो इसलिए ये जो है वो गलत हो गया। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट, इस एक्ट के सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है कंपनियों के जो है वो अपराध और सरकारी विभागों के अपराध, ये बिल्कुल सही है। यानी धारा 16 में कंपनियों के द्वारा अपराध के बारे में प्रावधान किया गया, यानी ऑफेंस बाय कंपनीज, कोई पूछेगा ऑफेंस बाय अपराध मतलब ऑफेंस है ना, ऑफेंस बाय कंपनीज। और धारा 17 में वो हो गया ऑफेंस बाय गवर्नमेंटल डिपार्टमेंट, तो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के द्वारा 17, कंपनियों के द्वारा 16, इसलिए ये आप याद रख लीजिएगा। बहुत छोटा सा एक्ट है, ये ध्यान रखिएगा। जो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, ये बहुत छोटा सा एक्ट है, यानी कोई बहुत जैसे कहते हैं हाय तोबा वाला बड़ा एक्ट नहीं है, केवल 26 इसके अंदर जो है वो सेक्शन, केवल 26, और 26 सेक्शंस में भी जो है वो चार पांच सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ये दो तो मैंने आपको बता दिए कि कंपनी के अपराध वाला तो आप रट ही लीजिएगा, सरकारी विभाग वाला भी रट लीजिएगा, और दो सेक्शन और हैं जो इसी अभी जो फाइल है इसमें मैंने आगे उनके क्वेश्चंस लिए हैं। तो अब आपको समझ पड़ गया कि सरकारी विश्लेषकों की रिपोर्ट किस धारा में आएगी, सेक्शन में आएगी धारा चौदह में। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है, संस्थान और स्थापना वर्ष। मध्य प्रदेश राज्य वन विकास निगम 24 जुलाई 1975, बिल्कुल सही। राज्य वन अनुसंधान संस्थान जबलपुर उन्नीस ये भी बिल्कुल जो है वो सही है। मध्य प्रदेश जैव विविधता बोर्ड 11 अप्रैल 2005, ये भी सही है। और मध्य प्रदेश इको टूरिज्म विकास बोर्ड या इको टूरिज्म डेवलपमेंट बोर्ड 3 जुलाई 2013, ये गलत है, क्योंकि मध्य प्रदेश जो इको टूरिज्म बोर्ड है उसकी स्थापना जो है वो हुई थी 12 जुलाई 2005 को, है ना। यहाँ पर क्या आंसर हो गया, 12 जुलाई 2005 को, ये गलत हो गया है ना, ये वाला। और 12 जुलाई 2000, अब ये 3 जुलाई 2013 का भी डेट याद रखिए। 3 जुलाई 2013 को मैंने क्यों डेट रखी, क्योंकि इस दिन भी एक जो है वो संगठन हमने खड़ा करा, वो था मध्य प्रदेश राज्य बांस जो है वो मिशन। तो ये जो डेट है ये किसकी है, मध्य प्रदेश, ये भी आ सकता है। आप कहोगे ये आ सकता है, हाँ आ सकता है, ये फॉरेस्ट पॉलिसी के साथ ही जुड़ा हुआ टॉपिक है, ठीक है। मध्य प्रदेश राज्य बांस मिशन, यहां लिख दे रहा हूं ना, बांस मिशन, ये जो है वो कब का हो गया, ये तेरह का हो गया। और Madhya Pradesh eco tourism development board जो है वो कब की हो गई, यहाँ पर ये हो गई आपकी 2005 की, यानी 12 जुलाई 2005। कोशिश करिए इस तरह के क्वेश्चन में एग्जैक्ट डेट याद रखने की कोशिश कीजिए। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। अगला है <clears throat> मध्य प्रदेश वृक्षों का परिरक्षण नगरीय क्षेत्र अधिनियम 2001 की किस धारा के तहत वृक्ष अधिकारी की नियुक्ति की जाती है? धारा तीन, धारा चार, धारा छह, धारा नौ। आंसर है धारा चार। तो आपने देखा होगा शहरों में जो पेड़ लगे होते हैं, कई बार हमको पेड़ कटाना होता है शहरों में, ठीक है, या पेड़ जो है वो उनका उनका जो प्रबंधन होता है उसके लिए बकायदा जो है वो ये एक्ट सरकार ने बना रखा है, मध्य प्रदेश वृक्षों का परिरक्षण नगरीय क्षेत्र अधिनियम 2001। और इसके तहत जो है वो धारा चार में जो है वो वृक्ष अधिकारी के बारे में जो है वो प्रावधान किया गया है कि भाई कौन जो है वो व्यक्ति जो है वो वृक्ष अधिकारी होगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये आपको लगेगा ये क्यों आया, तो मध्य प्रदेश लोकवानिकी अधिनियम है 2001 का, उसी के तहत इसको बनाया गया है ना। नहीं तो आप सोचोगे ये तो है ही नहीं सिलेबस में, ये कहाँ से उठा लिया, तो इसीलिए शायद ये क्वेश्चन आ जाए। इसलिए मुझे उस उस पूरे एक्ट में एक ही क्वेश्चन अच्छा लगा कि वृक्ष अधिकारी के बारे में थी उसमें बात, क्योंकि जो शहरों में होता है ना, जैसे किसी को घर में पेड़ खड़ा हो गया, अब उसको कटवाना है तो मन से नहीं काट सकता, उसमें आपको परमिशन तो लेनी ही पड़ेगी, तो उसके लिए ये अच्छा क्वेश्चन हो सकता है।
अगला है मध्य प्रदेश लोकवानिकी अधिनियम 2001 के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है, जो अभी आया। इस अधिनियम में तेरह धाराएं बिल्कुल सही है। इस अधिनियम की धारा नौ में अपील के बारे में प्रावधान है, ये भी सही है। इस अधिनियम के तहत वन अधिकारी की वही परिभाषा है जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में वर्णित है, ये बिल्कुल गलत है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये बिल्कुल गलत है। हमेशा ध्यान रखिएगा वन अधिकारी की परिभाषा, भाई फॉरेस्ट ऑफिसर कौन होगा, ये 1927 के फॉरेस्ट एक्ट में है, 1927 का भारतीय वन अधिनियम, उसमें 1927 के भारतीय वन अधिनियम के तहत ही फॉरेस्ट ऑफिसर की जो है वो अपॉइंटमेंट होती है। ठीक, सॉरी फॉरेस्ट ऑफिसर कौन होगा, किससे फॉरेस्ट ऑफिसर माना जाएगा, वो बताया गया। अगला है अधिनियम की धारा तीन से छह तक प्रबंध योजना यानी मैनेजमेंट प्लान, कैसे मैनेजमेंट किया जाएगा, क्या किया जाएगा, उसके लिए तीन चार पांच छह चार तरह से मैनेजमेंट प्लान हैं अलग अलग, वो दिए गए हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तो ये एक हेल्दी क्वेश्चन हो सकता है और ये ऐसे भी प्रश्न आ सकता है क्योंकि आपको 1927 का जो है वो फॉरेस्ट एक्ट भी है यानी वन अधिनियम, तो हो सकता है कि आपसे यही पूछ लिया जाए कि भाई मतलब जो है उसमें फॉरेस्ट ऑफिसर की जो है वो अपॉइंटमेंट जो है कैसे होती है यहाँ पर। ठीक है, चलिए अगले पे आ जाते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन है भारतीय वन अधिनियम 1927 के संदर्भ में कौन सा सही सुमिलित नहीं है। पहला, वनों को आरक्षित वन घोषित करने की अधिसूचना धारा 20 के तहत की जाएगी, बिल्कुल सही। ग्राम वनों का निर्माण धारा 28 के तहत किया जाएगा, ये भी सही है। संरक्षित वन धारा 32 के तहत, ये गलत है क्योंकि संरक्षित वनों के बारे में जो है वो धारा 29 में प्रोविजन है ना। संरक्षित वन जो है वो यहाँ पर वो किसमें दिए गए हैं, धारा 29 में दिए गए हैं। ठीक है, 32 नंबर की धारा है, उसमें नियम बनाने की शक्ति है। तो कोई पूछेगा कि 32 में क्या है, तो उसमें नियम बनाने की शक्ति है। ठीक है, दूसरा, यह घोषित करने की शक्ति कि वन आरक्षित वन नहीं रहा है, यानी पहले आरक्षित वन था, अब आरक्षित वन नहीं है, ये धारा 27 में ये, तो ये जो है बिल्कुल सही है। तो गलत कौन सा हो गया ये, हमें क्या समझ पड़ा कि संरक्षित वन के लिए है 29 में प्रोविजन, और नियम बनाने की शक्ति, कोई भी जो नियम बनेगा, यहां लिख दे रहा हूं मैं, नियम बनाने की शक्ति, बहुत आते हैं नियम बनाने की शक्ति के क्वेश्चन, ये नियम बनाने की शक्ति जो है वो दी गई है 32 में। तो ये इस तरह से जो है वो आपको आ, के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है। चलिए अगले पे आ जाते हैं। अगला प्रश्न है भारतीय वन अधिनियम 1927 के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला, इस अधिनियम में तेरह अध्याय और छियासी धाराएं हैं, बिल्कुल सही है, यानी थर्टीन चैप्टर्स में और 86 सेक्शंस में डिवाइड है।
दूसरा, इस अधिनियम के अध्याय आठ, बहती हुई और अटकी हुई हुई इमारती लकड़ियों के संग्रहण के संबंध में है। तो देखा होगा ना, वो कई बार नदियों में बाढ़ आती है, लकड़ियां बह जाती हैं, तो उसके बारे में प्रोविजन है, ऐसा नहीं कि बह गई तो तुमने उठा के अपनी मान ली, ठीक है। जैसे कई बार होता है ना कि जो रिजर्व फॉरेस्ट में सरकार ने कटाई कर रखा है कुछ माल जो है, बाढ़ आ गई बह गया, तो ऐसा नहीं कि बह गया तो सब अपने ही हो गया। तो बहती हुई और अटकी हुई इमारती लकड़ियों के संग्रहण के बारे में जो है अध्याय आठ में जो है प्रावधान है, ये भी जो है वो इसके अंदर जो है वो सही है। अधिनियम के अध्याय दो और तीन क्रमशः आरक्षित वन और ग्राम वनों के बारे में प्रावधान करते हैं, यानी चैप्टर टू में आरक्षित वन है, चैप्टर थ्री में ग्राम वन है, ये भी बिल्कुल सही है। और अधिनियम के अध्याय नौ में पशु अतिचार, पशु अतिचार समझते हैं ना, जानवरों को जो हम लोग चराने के लिए ले जाते हैं, तो भाई सीधी सी बात है कि ये तो आज से नहीं, जब अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान बना तो वो उस समय चार टैक्स चलते थे भारत में, है ना, जजिया, जकात, खुम्स, खराज। अब उसको लगा कि और कहाँ से टैक्स लाऊं, पैसा कहाँ से लाऊं, तो उसने दो नए टैक्स इंस्टीट्यूट कर दिए। पहला, सरकारी जमीन के ऊपर अगर आप मकान बना रहे हो या कोई निर्माण कर रहे हो तो घराई टैक्स दो, और कोई दुधारू पशु को अगर सरकारी जमीन के ऊपर चरा रहे हो, खराज जो लैंड होती थी उसके ऊपर, तो आपको चराई नाम का टैक्स देना पड़ेगा। तो यहाँ भी यही कि अंग्रेजों को भी लगा होगा कि यार अति जो मतलब पशु अतिचार है उसके बारे में प्रावधान, तो अध्याय नौ ये गलत है, पशु अतिचार के बारे में इसमें जो है वो प्रावधान नहीं, ये अध्याय दस में है और धारा सत्तर और इकहत्तर में है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। दो धाराएं हैं केवल इस अध्याय के अंदर और दोनों पशु अतिचार से ही संबंधित हैं कि पशु अतिचार जो है वो क्या होगा, कैसे होगा, ठीक है। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। अगला है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम की किस धारा में पर्यावरण प्रयोगशालाओं को स्थापित करने के बारे में प्रावधान है? धारा दस, धारा बारह, धारा उन्नीस और धारा बीस। तो आंसर है धारा बारह। एक्चुअल इसकी भी कहानी बड़ी अनोखी है। देखिए क्या हुआ, ये हमारे राज्य से जुड़ी है इसलिए हम इसको सुन भी सकते हैं। हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि दो और तीन दिसंबर की दरमियानी रात को जब भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई, तो भोपाल गैस ट्रेजेडी के बाद ये पहली बार महसूस हुआ कि भाई अब पर्यावरण संरक्षण और जो है वो ऐसी फैक्ट्री और खतरनाक अगर कहा जाए जो संकट में जगहें हैं और जो पर्यावरण प्रदूषण है उसके ऊपर अब हमको काम करना शुरू करना चाहिए। तो भारत सरकार ने आनन फानन में प्रयास शुरू किए, राज्य ने भी शुरू किए। भारत का पहला डिजास्टर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट हमने स्थापित कर लिया और भारत सरकार ने क्या स्थापित कर दिया, ये एक्ट बना दिया। तो ये जो एक्ट बनाया है, इस एक्ट की एक सबसे अच्छी खासियत है कि उन्नीस सौ छियासी के एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट से पहले तक हम एनवायरमेंट पॉल्यूशन की सही डेफिनेशन ही नहीं समझ पाते थे।
इस एक्ट में तो हमें पहली बार पता चला कि यार एनवायरमेंट जो पॉल्यूशन हो रहा है उस पॉल्यूशन की डेफिनेशन क्या होगी, प्रदूषण की। जैसे आज हम बोलते हैं ना कि सॉइल पॉल्यूशन भी होता है, साउंड पॉल्यूशन भी होता है। अब छियासी से पहले किसी से बोलोगे यार तुम तेज चिल्ला रहे हो बहुत, तो तुम साउंड पॉल्यूशन कर रहे हो, यानी ध्वनि प्रदूषण, वो कहेगा ये ध्वनि प्रदूषण क्या चीज होती है। लेकिन अब ध्वनि प्रदूषण है। तो ये इस एक्ट की एक अच्छी खासियत थी। तो इस एक्ट में एक सेक्शन है, सेक्शन ट्वेल्व, उस ट्वेल्व में एनवायरमेंटल लेबोरेटरी के बारे में जो है वो प्रावधान है, जिसमें कहा गया है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो एक गजट जो है वो ऑफिशियल गजट से कोई भी जो है वो अगर कहा जाए एनवायरमेंटल लेबोरेटरी बना सकती है, एक बना सकती है, एक से ज्यादा बना सकती है। ये ध्यान रखिएगा, ऐसा जरूरी नहीं कि एक ही बनाएगी, उसमें साफ लिखा हुआ है, यानी ट्वेल्व अगर हम वन ए को पढ़ें तो वो ट्वेल्व वन ए कहता है कि establish one or more environmental laboratories, यानी एक या एक से ज्यादा आप एनवायरमेंटल लेबोरेटरीज जो है बना सकते हो। लेकिन ये साफ है कि जितनी भी एनवायरमेंटल लेबोरेटरीज हम बनाएंगे वो सभी एनवायरमेंटल लेबोरेटरीज जो है वो एक ऑफिशियल गजट की प्रक्रिया से होंगी, नोटिफिकेशन के द्वारा सेंट्रल गवर्नमेंट से। ऐसा नहीं कि मन उठाया और कभी भी जो है वो एनवायरमेंटल लेबोरेटरी जो है वो बना डाली, एक प्रक्रिया के द्वारा जो है वो एनवायरमेंटल लेबोरेटरी हमको बनाना पड़ेगी। ठीक है, ये आपको जो है वो याद रखना है, आ सकता है, अच्छा हेल्दी क्वेश्चन है। अगले पर आ जाते हैं। अगला कहता है अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006। मैंने एक अभी पहले प्रश्न में भी बोला था आपको कि इसको इसी नाम से याद रखना, वन अधिकार अधिनियम से नाम याद मत रखना, पूरा बार बार पढ़ना, क्योंकि एग्जाम में प्रश्न ऐसे भी पूछ ले कि इस अधिनियम को वास्तविक नाम क्या है, कि किस धारा के तहत अपराधों का संज्ञान के बारे में जो है वो प्रावधान है, धारा पांच, धारा छह, धारा सात, धारा आठ। तो धारा आठ जो है उसमें ये साफ है कि भाई अपराध जो होंगे उसका संज्ञान कैसे लिया जाएगा, ये साफ उसके अंदर जो है वो रखा गया। और ये मतलब एक जैसे कह सकते हैं कि एक अच्छा प्रावधान जो है वो है। तो ये एक प्रश्न हेल्दी है और मुझे लगता है कि शायद जो है वो आपको जो है वो पूछा जा सकता है। और मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जो वन अधिकार अधिनियम है, ये अधिनियम भी बहुत छोटा सा, ठीक है। इसमें पांचवा जो चैप्टर है उस पांचवें चैप्टर में आता है अपराध और संस्तियां, और उस पांचवें चैप्टर के अंदर जो है वो धारा जो आठ है उसमें अपराधों के संज्ञान के बारे में जो है वो बात की गई कि भाई वहां पर अपराध जो होगा तो उसका संज्ञान कैसे लिया जाएगा, क्या जो है वो उसमें जो है वो प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो ऐसे एक्ट्स में तो बहुत ज्यादा मेहनत नहीं है। देखिए छोटे एक्ट्स जो होते हैं ना, ध्यान रखना, उनको आप पूरा अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा सेक्शंस नहीं है, तो फिर आप आसानी से जो है वो उसमें उलझ सकते हो या आसानी से नंबर हासिल कर सकते हो। जैसे दो हज़ार छह के इस वन अधिकार अधिनियम में अगर हम टेक्निकली बात करें तो इसमें केवल छह ही चैप्टर है, और उन छह चैप्टर में भी अगर कहा जाए जो सेक्शंस हैं वो केवल चौदह हैं, और उन चौदह सेक्शंस में आखिरी जो सेक्शन है वो तो हमेशा मालूम है नियम बनाने की शक्ति होगा। तो एक हेल्दी जो है वो क्वेश्चन जो है वो है और पूछा जा सकता है। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं।
वन संरक्षण अधिनियम 1980 के तहत निम्न में से किस सुविधा के लिए केंद्र सरकार वन भूमि के परिवर्तन का उपबंध नहीं कर सकती? देखिए, समझिए कि कोई वन क्षेत्र है और वहां कोई वन भूमि है, अब सरकार को लग रहा है वहां पर एक फ्रेश ड्रिंकिंग वाटर के लिए कोई नल लगवाना है, वहां पर कोई स्कूल जो है वो बच्चों की पढ़ाई के लिए जो है वो सरकार चाहती है कि शुरू करे, वहां पर कोई रोड डेवलप करना चाहती है सरकार, तो ऐसे कामों के लिए जिसका संबंध पूरी सोसाइटी के साथ हो, वो जो है वन भूमि जो होगी उसमें परिवर्तन किया जा सकता है। लेकिन जैसे औषधालय के लिए किया जा सकता है बिल्कुल, पेयजल आपूर्ति के लिए किया जा सकता है बिल्कुल, व्यावसायिक बाजारों के लिए नहीं किया जा सकता। आप सोचोगे एक बिल्कुल कमर्शियल जो है वो कॉम्प्लेक्स डेवलप कर दे वहां, उसके लिए नहीं किया जा सकता। अपरंपरागत जो है वो ऊर्जा जो है वो अगर कहा जाए जो के लिए किया जा सकता है, हाँ किया जा सकता है। सड़क के लिए किया जा सकता है, हाँ किया जा सकता है। बच्चों के स्कूलों के लिए किया जा सकता है, तो हाँ बच्चों के स्कूलों के लिए भी जो है वो अगर कहा जाए ये प्रक्रिया अपनाई जा सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको आ भी सकता है और आप कोशिश करिएगा कि वन संरक्षण अधिनियम में जो भी क्लॉज इसमें डले हुए हैं पूरे देखिएगा। लेकिन वहां आंख बंद करके एग्जाम हॉल में केवल ये सोचिएगा कि ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिनका सरोकार संपूर्ण सोसाइटी के विकास से नहीं है, वो तो आएंगे नहीं। जैसे स्कूल तो सीधी सी बात है सबको लाभ होगा, रोड सबको लाभ होगा, औषधालय सबको लाभ होगा, पेयजल आपूर्ति, ड्रिंकिंग वाटर, पाइपलाइन सिस्टम, ठीक है, सबको लाभ होगा, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सबको लाभ होगा, तो वो तो आएंगे ही आएंगे, सीधी सी बात है। तो ऐसे हम आसानी से आंसर तक जा, मतलब ऐसा नहीं कि बिल्कुल तुक्का लगा रहे हैं तो कोई भी जो है वो तुक्का जो है वो उठा के जो है लगा, आंसर तक जाने के लिए भी जो है वो एक तरीका हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। अगला है राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इस प्राधिकरण में अध्यक्ष के अतिरिक्त तीन पदेन सदस्य होंगे जिनकी नियुक्ति केंद्र सरकार के द्वारा की जाएगी, ये सही है। केंद्र सरकार के मंत्रालयों का प्रतिनिधित्व करने वाले सात पदेन सदस्य होंगे, ये भी सही है। अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, ये गलत है, क्योंकि अब केंद्र सरकार कर रही है तो फिर राष्ट्रपति कहां से आ गए। और चौथा, पांच गैर शासकीय सदस्यों की नियुक्ति विशेषज्ञ और वैज्ञानिकों में से की जाएगी, लेकिन ये विशेषज्ञ और वैज्ञानिक वो होंगे जो वन, वन्य जीव, एनवायरमेंट जैसे क्षेत्रों में काम कर रहे होंगे। तो ले देकर हमको क्या समझ पड़ा, गलत तो ये है, ये वाला गलत हो गया, लेकिन क्या क्या समझ पड़ा, एक तो ये तीन सदस्य, ठीक है, दूसरा जो है वो अगर कहा जाए ये पांच गैर जो है वो शासकीय सदस्य, तीसरा जो है वो सात ये पदेन सदस्य। तो वहां देख लेना कि हो सकता है कि ये भी पूछ ले कि केंद्र सरकार के मंत्रालयों के प्रतिनिधित्व के रूप में जैव विविधता अधिनियम में कितने सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी, दो सदस्य, तीन सदस्य, चार सदस्य, पांच सदस्य, ऐसे ये पूछा जा सकता है। तो अपने को याद रहेगा कि हाँ साहब जो है वो सात सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी।
या जो गैर सरकारी सदस्य हैं जिनको हम एक्सपर्ट जो है वो मेंबर के नाम से जानते हैं, वो किस फील्ड से होंगे? तो आप कह सकते हो कि भैया वो जो है वो एनवायरमेंट, बायोडाइवर्सिटी जैसे फील्ड से ही जो है लिए जाएंगे। पूरे अगर याद नहीं आ रहे तो रफली वहां तक तो पहुंच सकते हो ना, कुछ आसपास तक तो जा सकते हो कि हाँ यार एनवायरमेंट से रिलेटेड बात हो रही, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड बात हो रही, तो उसी से जो है वो जुड़ा हुआ अगर कहा जाए कोई एक्सपर्ट आदमी जुड़ा जाएगा, कोई अलग से मैथमेटिक्स वाला तो इसमें जो है वो डाल नहीं देंगे कि उसको जो है उठा के डाल दिया कि भैया तुम रहोगे। तो ये जो है वो आपको याद रखना है। और ये जो सात सदस्य हैं ये याद रख लीजिएगा कि जब आप उसमें सेक्शन एट पढ़ोगे, ठीक है, वो सेक्शन एट इसका सबसे इंपॉर्टेंट है, उसमें ये जो सात सदस्य हैं उसकी सात फील्ड दी गई, जैसे कृषि अनुसंधान दिया गया है, आपका जैव प्रौद्योगिकी दिया गया है, कृषि सहकारिता दिया गया है, है ना, आपका होम्योपैथी दिया गया है, औषधि और होम्योपैथी की जो भारतीय पद्धतियां हैं, क्योंकि उनका इस्तेमाल भी हम लोग करते हैं, बायोडाइवर्सिटी में बहुत रोल है, हम बहुत सारे हमारे औषधि पौधे हम लोग इस्तेमाल करते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी दिया गया है, ऐसे जो है वो उसमें सात। तो ये सातों को एक बार देख लेना सेक्शन एट के तहत। वैसे तो मैंने बताई दी, एक कृषि का अनुसंधान याद रखो, समुद्र विकास याद रखो, कृषि सहकारिता याद रखो, और जो हमारी परंपरागत पद्धतियां वाली जैसे होम्योपैथी वगैरह वाले जो हैं वो याद रखो, ठीक है, सम, और क्या हो सकता है, जैव प्रौद्योगिकी, ठीक है, यहाँ पर यानी बायोटेक्नोलॉजी वो याद रखो। तो हेल्दी क्वेश्चन है, आपसे जो है वो इससे कोई क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। अब होगा jaiv vividhta adhiniyam 2002 की धारा अट्ठावन के तहत अपराधों की प्रकृति होगी संज्ञेय, संज्ञेय यानी होता है कॉग्निजेबल और जमानतीय, असंज्ञेय और अजमानतीय, संज्ञेय और अजमानतीय, असंज्ञेय और जमानतीय। तो पहले तो मैं बता दूं कि ये अपराध जो है वो संज्ञेय और अजमानतीय है। तो ध्यान से समझ लो, पहले दो तरह के अपराध होते हैं, एक होते हैं संज्ञेय और एक होते हैं असंज्ञेय। इंग्लिश में बोलते हैं कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल। ऐसे सभी अपराध, ध्यान से समझना लाइन जो बोल रहा हूँ, ऐसे सभी अपराध जिसमें पुलिस, पुलिस को इन्वेस्टिगेशन करने, गिरफ्तार करने के लिए वारंट की आवश्यकता नहीं होती, गंभीर प्रकृति के अपराध जैसे हत्या, बलात्कार, डकैती, लूट, ठीक है, ये सब जो हैं ये कहलाते हैं कॉग्निजेबल ऑफेंस। हिंदी में बोलते हैं इनको संज्ञेय अपराध। ये अपराध अजमानती है। अजमानती का मतलब ये नहीं है कि बंद कर दिया तो जमानत नहीं होगी, इनमें कोर्ट से या मजिस्ट्रेट से जमानत होती है, है ना, ये ध्यान रखिएगा, अजमानती अपराध होते हैं। तो हमें ये समझ पड़ गया कि संज्ञेय होंगे यानी कॉग्निजेबल होंगे, और जितने भी अपराध रखे गए हैं सेक्शन अट्ठावन के तहत वो सब अजमानतीय होंगे, यानी आपको मतलब अगर कोई व्यक्ति इसके तहत किसी अपराध में फंस गया तो उसको फिर जो है वो जाना पड़ेगा मजिस्ट्रेट के पास या न्यायालय के पास, और वहीं से जो है वो उसकी जमानत होगी, मतलब पहले ही जो है वो अग्रिम जमानत जो है वो नहीं ले लेगा यहाँ पर। तो ये एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है।
इस पूरे एक्ट का, क्योंकि ये इसको बहुत ज्यादा मजबूत बना देता है ना कि अपराध जो है वो कैसे होंगे। तो इसमें दो एक्ट जो है वो उलझते हैं, 58 में ये बात है और एक 61 है, उसमें अपराधों का संज्ञान है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, अपराधों का संज्ञान कैसे लिया जाएगा वो 61 नंबर के एक्ट में। तो मुझे लगता है कि दोनों में से कोई सेक्शन जो है वो हो सकता है कि आपसे जो है वो पूछा जा सकता है, कोई भी जो है वो क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है यहाँ पर। ठीक है, चलिए अगले पर आ जाते हैं। अगला है, किस संविधान संशोधन के द्वारा वानिकी को समवर्ती सूची में शामिल किया गया? सत्ताईसवें, बयालीसवें, चौवालीसवें या सिक्सटी सेवन? तो ये तो वैसे सबको पता ही होगा, क्योंकि अब जो है वो क्यों लिया भाई, आपका जो टॉपिक है वो टॉपिक है एक्ट और उसके ऊपर जो है बनाए गए नियम। तो हम देख रहे हैं कि वन्य जीव से संबंधित एक्ट केंद्र भी बना रहा है और राज्य भी बना रहा है। तो हमारे दिमाग में एक प्रश्न खड़ा हो गया कि यार केंद्र और राज्य दोनों क्यों बना रहे हैं? तो अब ये फिर आया कि अच्छा केंद्र और राज्य दोनों बना रहे हैं, मतलब समवर्ती सूची में होगा, कंकरेंट लिस्ट में होगा। तो क्या शुरू से ये कंकरेंट लिस्ट में था? शुरू से था? Answer is no. ये कंकरेंट लिस्ट में, यानी जो समवर्ती सूची हमको मालूम है कॉन्स्टिट्यूशन का शेड्यूल सेवन अनुसूची सात और अनुच्छेद दो सौ छियालीस है ना, आर्टिकल भी याद रखिएगा, उसमें तीन सूचियों का जो है वो उल्लेख मिलता है और उसमें जो तीसरी सूची है उसको हम समवर्ती सूची के नाम से जानते हैं। उसमें ओरिजिनल जो है वो अगर कहा जाए समवर्ती सूची के अंदर जो सब्जेक्ट थे वो सैंतालीस थे। बाद में भारत सरकार ने अमेंड करके इसके अंदर जो है वो सब्जेक्टों की संख्या क्या कर दी, पांच बढ़ा दी। तो उसमें जो है वो ये वाइल्ड लाइफ के बारे में भी जो है वो बात है। इस प्रकार ये क्वेश्चन जो है वो एक हेल्दी, या मैं समझता हूं कि आ, आ, क्या बोल सकते हैं इसको, आईएमपी जो है वो क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। इसमें सभी लोग एक और प्रश्न याद रखिएगा, जरूरी नहीं कि इससे लिंक है तो कोई दूसरा प्रश्न नहीं आएगा। जो डीपीएसपी है, राज्य क्यों कैसे बना रही, कोई पूछे कि यार राज्य कैसे कानून बना रही है, उसको भी कोई पावर है क्या कानून बनाने के लिए? कहीं कोई लिखी है क्या बात कि हाँ भैया वाइल्ड लाइफ के लिए, एनवायरमेंट के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए वो का, कानून बनाए, कहीं कोई जगह लिखा है? तो हाँ, ये ध्यान रखना एक बड़ा अनोखा कि ये जो पूरा यूनिट है आप जो पढ़ रहे हो, ये पूरा यूनिट एक आर्टिकल के ऊपर टिका हुआ है, उसका नाम है आर्टिकल 41 ए, पर्यावरण संरक्षण, संवर्धन और वन्य जीवों की रक्षा की दायित्व होगी राज्य की। ठीक है, ध्यान रखिएगा, राज्य का यह दायित्व होगा। ये ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में जोड़ा गया। तो चूंकि राज्य की जिम्मेदारी होगी तो फिर राज्यों ने अपने क्या करे, कानून या अधिनियम जो है वो बनाना शुरू किए। तो ये दोनों ही क्वेश्चन आपस में लिंक है और हो सकता है कि इसमें से जो है वो अगर कहा जाए कि ये प्रश्न जो है वो आपसे पूछी जा सके। ठीक है, मतलब आ सकता है, ये दोनों अच्छे से लिख लीजिएगा।
भारत की स्वतंत्रता के पू, पू, पूर्व कितनी वन नीतियां अधिनियमित हुई? एक, दो, तीन या चार? तो ये तो कॉमन प्रश्न है, आपके सिलेबस में ही लिखा हुआ है, उसी से आप कॉपी कर सकते हैं। मैंने इसलिए डाल दिया आपको कि आपको कम से कम ये याद रहे कि हाँ के सिलेबस को भी हम अगर अच्छे से नहीं पढ़ेंगे, उसमें कोष्टक में लिखी हुई है संशोधन यहाँ पर। अगला है वन्य जीव, भारतीय भारतीय हटा दीजिएगा, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में कुल कितने अध्याय और धाराएं शामिल है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन Act जो है उसमें छह अध्याय साठ धाराएं, सात अध्याय सिक्सटी सिक्स धाराएं, आठ अध्याय इक्यासी धाराएं, नौ अध्याय एटी सेवन धाराएं। तो ये प्रश्न क्यों मुझे लगा कि आएगा, अभी एक फॉरेस्ट सर्विस का एग्जाम हुआ था आरपीएससी में, है ना, तो उसका भी मैं पेपर देख रहा था, पूरा तो नहीं देख पाया, लेकिन मैंने देखा तो उसमें इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए, मतलब एक्ट्स के टोटल जो है वो चैप्टर्स और सेक्शन, तो मैंने दो क्वेश्चन इसमें ले लिए। तो इसका आंसर है सात अध्याय और सिक्सटी सिक्स धाराएं, ये ध्यान रखिएगा कि 1972 में जब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन Act जो है वो पास किया गया तो उसमें जो है वो आ, ये जो है वो बात रखी गई। तो ये एक हेल्दी जो है वो आ, मतलब मुझे लगता है कि क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि फाइनल जो है वो कितनी धारा है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए ये आएगा, ऐसे क्वेश्चन जो है वो पूछ रहा है आजकल, बच्चों वाले क्वेश्चन ही तो गलत होते हैं एग्जाम में। अगला है वन्य जीव संरक्षण, ये राष्ट्रीय हटा दीजिए, गलती से राष्ट्रीय लग गया ना। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की किस धारा के तहत वर्ष 2010 में राष्ट्रीय बाघ जो है संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना की गई? अड़तीस, अड़तीस एल, चालीस ए, अड़तीस ए। तो आंसर है अड़तीस एल, ये ध्यान रखिएगा। पहले तो समझ लीजिएगा, हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि भारत में बाघों को संरक्षित करने के लिए टाइगर प्रोजेक्ट शुरू हुआ, पर टाइगर प्रोजेक्ट जो शुरू हुआ वो कोई कानूनी प्रक्रिया के तहत नहीं था, यानी संसद ने कोई अधिनियम वगैरह उसके लिए नहीं बनाया। इसीलिए टाइगर प्रोजेक्ट्स कभी भी अपने मूल जो अगर कहा जाए उद्देश्यों को पूरा नहीं कर पाया, लगातार बाघों की संख्या देश में कम होती गई। इसमें दो राय की बात। फिर केंद्र सरकार को लगा कि अब इसके ऊपर कुछ काम करना चाहिए, तो केंद्र सरकार ने जो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम है उसमें संशोधन किया इधर, और एक जो है वो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, उसको क्या बोलते हैं, national tiger conservation authority NTCA की जो है वो स्थापना कर दी। एनटीसीए 2010 में आई। अब आप खुद देखो कि मध्य प्रदेश से टाइगर स्टेट का जो है वो खिताब जो है वो छिन गया था, ये तो मालूम ही होगा। लेकिन जब एनटीसीए आई, नेशनल टाइगर जो है वो कंजर्वेशन अथॉरिटी की स्थापना भारत सरकार के द्वारा जो है वो की गई, ठीक है, सॉरी 2000 जो है वो अगर कहा जाए आ, मतलब इसका जो एनटीसीए है स्थापित जो हुआ था वो कब हुआ था, 2005 में।
ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जो स्थापित हुआ था 2005 में हुआ था और इसको जो है वो बकायदा अगर कहा जाए इससे लिंक किया गया इस एक्ट से 2010 में। तो एंटी जो है वो CA national tiger conservation authority जो सरकार ने स्थापित करी, उसके स्थापित होने के बाद जो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने जो काम किया उससे लगातार हमारे यहाँ टाइगर्स की संख्या बढ़ती चली गई और हम फिर एक बार जो है वो क्या बन गए, मतलब टाइगर स्टेट बन गए। तो ये एक आप याद रखिएगा कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में अमेंड करके उसमें इसके लिए क्या किया गया, एक नया क्लॉज जोड़ा गया। ओरिजिनल जो है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट या मूल जो है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में किसी तरह से टाइगर कंजर्वेशन के लिए कोई जो है वो प्रावधान नहीं है। 38 नंबर का ही सेक्शन था, फिर 38 में अलग से जो है वो सेक्शन जो है वो जोड़े गए। तो इसमें याद रखिएगा, एक अनोखा क्वेश्चन दे रहा हूं आपको, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, यहां पर मैं लिख देता हूं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, है ना, wild life protection act. Wild life protection act में सेक्शन 38 तो ओरिजिनल था, 38 तो ओरिजिनल था, 38 में कुछ और बाद में जो है वो धाराएं जोड़ी गई, जिसमें से कम से कम आपको तीन धाराएं याद रखना। एक याद रखना 38 से, क्योंकि इसमें सेंट्रल जू अथॉरिटी के गठन का प्रावधान है, उसको क्या बोलते थे, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण कह लो, बट आप इंग्लिश नाम याद रखो तो ज्यादा अच्छा है, उसको बोलते थे सेंट्रल जू अथॉरिटी। ठीक है, ये किसमें बात रखी गई, 38 में। उसमें कौन होगा, उसका चेयरमैन कौन होगा, वो चेयरमैन कैसे काम करेगा, कितने समय के लिए काम करेगा, वो सब जो है वो सेंट्रल जू जो है वो अथॉरिटी में प्रोविजन है। यानी एक ये एक नया क्वेश्चन जो है वो आपको मिल गया। सेम जो है वो अगर कहा जाए कि 38 एल में जाओगे तो उसमें आ जाएगा जो है वो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, यानी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है वो कैसे काम करेगी वो आ जाएगा। और उसके लिए जो है वो एक्ट में कब संशोधन किया गया था, यहाँ पर अगर कहा जाए 2006 में, तो आप इसको 2010 छोड़ो, इसको 2006 का ही याद रखो ज्यादा अच्छा, नहीं तो कंफ्यूज हो गए। 2006 में, ठीक है, मतलब ये पहला नया प्रश्न है कि एक्ट में जो है 2006 में जो प्रोविजन था उसके तहत ये लेकर आ गए। तो ये कम से कम इतने तो आप याद रखिए रखिए कि ये क्वेश्चन जो है वो शायद आपको इनमें से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, क्योंकि ओरिजिनल एक्ट अगर आप 72 का पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल नहीं आएगा। जैसे सपोज आपसे पूछ लिया कि भाई टाइगर कंजर्वेशन प्लान कहाँ है, तो 38 वी में टाइगर कंजर्वेशन प्लान है कि वो बाघ संरक्षण के लिए क्या योजना बनाई जाएगी, वो योजना कैसे काम करेगी, ये उसमें लिखा हुआ है। तो भारत में आपने देखा होगा फॉर जो प्रोजेक्ट टाइगर है, ठीक है, उससे संबंधित इतने क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं कि इसको भी मुझे लगता है कि प्रश्न को पूछा जा सकता है। ठीक है, ये एक आप याद रखिएगा, कभी आ जाए यहाँ पर। ठीक है, बढ़े, चलिए अगले के ऊपर बढ़ जाते हैं। ये अच्छा हेल्दी क्वेश्चन है, मुझे लगता है कि एक क्वेश्चन आपको बन जाएगा। तो आंसर क्या हो गया, 38 एल, और ये 2006 याद रखिए अभी तक।
अगला है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? यहाँ पर यानी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन Act जो दिया है उसमें से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? पहला, राष्ट्रीय उपवनों की घोषणा, यानी उपवन मतलब नेशनल पार्क, ठीक है, तो नेशनल पार्कों की घोषणा डिक्लेरेशन के बारे में 38 में बिल्कुल है। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण का गठन अभी बताया था 38 ए, ये भी बिल्कुल सही है। अभ्यारण्यों की घोषणा 39, ये बिल्कुल गलत है। अभ्यारण्यों की घोषणा होती है सेक्शन 18 के तहत, कोई भी जो सेंचुरी होगा उसके बारे में कहा है 18 नंबर में सेंचुरी की घोषणा के बारे में। शिकार पर प्रतिषेध धारा 9, ये भी जो है वो सही। तो इस तरह से हमें ये समझ पड़ा कि अभ्या मतलब इस वाले में जो है वो आपको एक जो चीज याद रखना है वो ये याद रखना है कि इस अधिनियम के तहत अभ्यारण्यों की घोषणा धारा 18 के तहत की जाएगी। अभ्यारण्य तो समझते हो ना, राज्य सरकार जो अभ्यारण्यों में ज्यादातर जो है वो राज्य सरकार का ही नियंत्रण रहता है, और किसी खास प्रजाति के संरक्षण के लिए जो किसी खास क्षेत्र में ही जो है वो पाई जाती है उसके लिए अभ्यारण्य बनाए जाते हैं। शिकार का प्रतिषेध आप समझते हो कि जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन Act था 1972 का, उसमें चैप्टर 3 जो है यानी अध्याय धारा पूरी के पूरी हंटिंग ऑफ वाइल्ड एनिमल से ही संबंधित है कि जो वन्य जीवों का अगर आप शिकार करोगे तो उसमें क्या-क्या प्रावधान है। तो उसमें पूरी तरीके से धारा 9 में लिखा है प्रोहिबिशन ऑफ हंटिंग, यानी हंटिंग आप कर ही नहीं सकते, शिकार नहीं कर सकते, और शिकार को जो है वो प्रतिबंधित करने की कोशिश की गई, और अगर कोई शिकार करता पाया जाता है तो कैसे क्या अपराध उसके ऊपर किया जाएगा वो भी इसके अंदर जो है वो अगर कहा जाए प्रावधान जो है वो डाला गया। तो एक हेल्दी क्वेश्चन जो है वो हो सकता है, ये याद रखिएगा। अभ्यारण्य की घोषणा वाला जो है वो क्वेश्चन आपका क्या हो गया यहाँ गलत हो गया, ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा, अभी बताई दिया 18 के तहत। अगले की ओर बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला क्या क्वेश्चन कहता है। एक सेकंड। हम्म। अगला है वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत अनुसूचित जनजातियों या अन्य परंपरागत वन निवासियों को ने किस तिथि से पहले वन भूमि अधिभोग में ले ली हो तो उसे वन अधिकार की मान्यता प्रदान की जाएगी। यानी जब ये अधिनियम लागू हुआ तो उससे पहले किस भूमि को जो लोग वो अगर उपयोग में ला रहे हो तो वो वन अधिकार के अंतर्गत आ जाएगी। ये पहला 1 अप्रैल 2005, दूसरा जो है वो है 1 जुलाई 2005, तीसरा है 31 दिसंबर 2005 और चौथा है 1 अप्रैल 2006। तो आंसर जो है वो है इसका 31 दिसंबर 2005। ये क्वेश्चन बहुत गलत होते हैं ज्यादातर, क्योंकि जब हम अधिनियम 2006 सुनते हैं तो हमारा दिमाग 2006 के आसपास दौड़ने लगता है। तो 31 दिसंबर 2005 तक अगर किसी के पास कोई जगह है और वो उसको वन भूमि के रूप में उपयोग कर रहा है तो वो उसको वन अधिकार के रूप में प्रयोग में ला सकता है या वन अधिकार के रूप में उसको जो है वो मान्यता मिल जाएगी 31 दिसंबर 2005 की स्थिति में। एक अच्छा हेल्दी क्वेश्चन जो है वो हम इसको मान सकते हैं।
अगला है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन Act 1972 में कितने शेड्यूल हैं, है ना? चार शेड्यूल, पांच शेड्यूल, छह शेड्यूल, सात शेड्यूल। ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा गलत होता है, क्योंकि हम क्या करते हैं कि जब हम किसी एक्ट को पढ़ते हैं ना, तो एक्ट में हम सेक्शन और चैप्टर पढ़ के जाते हैं, शेड्यूल नहीं पढ़ के जाते हैं, ठीक है। तो एक तो ये बता दूं कि इस एक्ट के अंदर शेड्यूल्स की संख्या है छह, ठीक है। मतलब ये पहला प्रश्न हो गया कि टोटल जो शेड्यूल दिए गए हैं छह। अब आना तो नहीं है, लेकिन एक बार रफली आप लोग देख लीजिएगा कि भैया किस शेड्यूल में क्या लिखा हुआ है। मतलब पूरा तो कभी नहीं आता, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं कि किस शेड्यूल में जो है वो अगर कहा जाए क्या है, लेकिन बेसिक अगर कहा जाए जैसे शेड्यूल पांच है तो उसमें लिखा हुआ है कि जो फ्रूट बैट हैं मतलब या चूहे हैं उनके बारे में जो है वो लिखा हुआ है कि किसको कहोगे चूहा, ठीक है। <laughs> यहाँ पर अगर कहा जाए तो वो आपको जाना पड़ेगा शेड्यूल नंबर पांच के अंदर, ठीक है। यानी ऐसे जो है वो उसमें अलग अलग शेड्यूल्स के अंदर बातों को जो है वो रख दिया गया। तो प्रश्न है, हेल्दी है, आ सकता है, पूछा जा सकता है, कोई वो नहीं है। अगला है राष्ट्रीय कृषि वानिकी नीति 2014 की सिफारिशों के हिस्से के रूप में में कृषि वानिकी पर उप मिशन योजना किस वर्ष शुरू की गई? यानी आपको मालूम है, एक तो ये है राष्ट्रीय कृषि वानिकी नीति 2014, ये सिलेबस में आपके अभी, तो इसी जब नीति को लागू किया गया तो एक भारत सरकार ने कृषि वानिकी पर उप मिशन जो है वो योजना शुरू करी 2014-15, 15-16, 16-17, 17-18। तो आंसर इसका क्या हो गया 2016-17, है ना। अभी इसमें जो है वो सिल्क जो इंडस्ट्री है या जो रेशम उद्योग है उससे संबंधित प्रावधान भी सरकार ने इसमें जोड़ दिया, कुछ फंड वंड भी जो है वो सरकार ने इसमें सैंक्शन कर दिया है, ठीक है। तो ये एक हेल्दी क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि इसी पे बेस्ड ये योजना है और ये आपके टॉपिक के सिलेबस में लिखा हुआ है, इसलिए शायद कभी होगा तो ये प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न जो है वो कहता है राष्ट्रीय वन नीति, ठीक है, या नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी 1988 के प्रावधानों के तहत जो संयुक्त वन प्रबंधन जो आ, समिति गठित होती है, ठीक है, तो संयुक्त वन प्रबंधन हेतु गठित की जाने वाली समितियों के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं? हर राज्य कर रहा है, हमने भी करी। पहला, इन समितियों का गठन पंचायती राज एवं ग्राम स्वराज अधिनियम की धारा छह एवं मध्य प्रदेश ग्राम सभा नियम 2001 में दर्शाई गई प्रक्रिया के तहत किया जाएगा। बिल्कुल सही, हर राज्य अपने अपने तरीके से करेगा, ऐसा नहीं कि पूरे भारत के लिए एक। हर राज्य में ग्राम पंचायतों को कहा गया कि भाई वो करें, वन समितियां गठित करें। दूसरा, समिति के सदस्यों में पदेन सदस्य को छोड़कर कम से कम 11 और अधिकतम 21 सदस्यों की कार्यकारिणी का गठन किया जाएगा, ये भी सही है। तीसरा, वन समितियों के अध्यक्ष उपाध्यक्ष कार्यकारिणी के भी पदेन अध्यक्ष उपाध्यक्ष होंगे, ये भी सही है। कार्यकारिणी में न्यूनतम 50% महिला सदस्य होंगी, ये गलत है। कार्यकारिणी के अंदर 33% जो है वो महिला सदस्यों को रखना होगा, ये ध्यान रखिएगा, है ना। और जो महिला बचत वगैरह से जो काम कर रही हैं अगर गांव में ऐसे कुछ, तो उनमें से एक सदस्य तो लेना ही पड़ेगा। अगर कोई महिला है, वो महिला बचत स्कीम वगैरह चला रही गांव में, एक ही है सपोज, तो उसको आप इसमें शामिल करो। ये भी इसके अंदर जो है वो आ, अगर कहा जाए प्रावधान है। ठीक है, मतलब ये वाला गलत हो गया, इसका डी पचास प्रतिशत वाला, इसकी जगह कितना होना चाहिए, तैंतीस प्रतिशत है ना, थर्टी थ्री परसेंट। तो ये प्रश्न जो है वो हेल्दी है, पूछा जा सकता है। अगले पर आते हैं, सामाजिक वानिकी कार्यकलापों के तीन समूह में निम्न में से कौन सा एक समूह शामिल नहीं है? फार्म वानिकी है यहाँ पर, सस्य वानिकी, सस्य तो समझते हो ना, एग्रोनॉमी जिसको कहा जाता है, ठीक है, और संवेद वानिकी ये भी है, और वन्य जीव वानिकी ये नहीं। इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट ये तो है नहीं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है सस्य वानिकी। एग्रोनॉमी बोलते हैं ना जो है वो सस्य विज्ञान को सुना होगा, जो भी हम क्रॉप्स लगाते हैं कमर्शियल क्रॉप्स प्रोडक्शन के लिए, उसका मैनेजमेंट कैसे हो, प्रबंधन के लिए क्या प्रक्रिया अपनाई जाए, ठीक है, इन सब की स्टडी जो है वो एग्रोनॉमी में। तो आजकल तो एग्रोनॉमी एक सब्जेक्ट के रूप में भी जो है वो पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के संदर्भ में कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? पर्यावरण प्रदूषण का विनियमन करने के लिए नियम धारा छह के तहत बनाए जाएंगे, बिल्कुल सही। नमूना लेने की शक्ति और प्रक्रिया धारा 11 में वर्णित है, बिल्कुल सही। अपराधों का संज्ञान धारा 18 में है, बिल्कुल गलत। अपराधों का संज्ञान धारा 19 में है। नियम बनाने की शक्ति धारा 25 में है, यह भी बिल्कुल सही। तो ये प्रश्न जो है वो इसका गलत हो गया यहाँ पर, यहाँ इसमें जो है वो 18 नहीं होगा, 18 की जगह क्या होगा, 19 होगा। ये अपने को जो है वो याद रखना है। सरल है। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन Act मैंने पहले भी बोला कि बहुत बड़ा एक्ट नहीं है, छोटा सा एक्ट है। तो जब कोई एक्ट जो बहुत छोटा होता है तो उससे संबंधित बुनियादी जो है वो बातें हमको पता होना चाहिए। जो भी अगर कहा जाए बेसिक उसकी जो बातें हैं वो सब अगर हमें पता है तो इससे ज्यादा तो कुछ अच्छा जो है वो हो नहीं सकता। ये वेल गुड वाली बात जो है वो होती है, ठीक है। चलिए अगले के ऊपर आ जाते हैं, देखें अगला क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है। ये क्वेश्चन जो मैं आपको रोक रहा हूं इसको आप अच्छे से एक बार देख जाना, मेरा पूरा विश्वास है कि शायद एक क्वेश्चन आपको ये यही के यही में से फंस जाए। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 चार अध्याय यानी फोर चैप्टर 28 सेक्शंस बिल्कुल सही है, इसमें चार अध्याय हैं और जो है वो 26 सेक्शंस। भारतीय वन अधिनियम 1927 तेरह अध्याय छियासी धाराएं, ये भी सही है। jaiv vividhta adhiniyam बारह अध्याय पैंसठ धाराएं, ये भी जो है वो सही है, यहाँ पर अगर कहा जाए, ये मतलब अगर कहा। और वन अधिकार अधिनियम 2006 छह अध्याय इकतालीस धाराएं, तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि इसमें छह तो अध्याय हैं लेकिन ये जो धाराएं हैं ये इकतालीस नहीं, ये कितनी है, ये चौदह है।
तो इस हिसाब से कौन सा गलत हो गया ये, बाकी तीन जो है वो क्या है, पूरी तरीके से सही। तो इस तरह से ये भी प्रश्न एक जैसे कह सकते हैं कि एक हेल्दी जो है वो क्वेश्चन के रूप में जो है वो आ सकता है या पूछा जा सकता है, ये आ सकता है मुझे लगता है। चलिए अगले के ऊपर बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगला क्या क्वेश्चन है। वन अधिकार अधिनियम 2006 की किस धारा में नोडल एजेंसी के बारे में प्रावधान है? धारा 10, यानी जो फॉरेस्ट राइट Act है 2006, उसमें बहुत छोटा सा है, धारा 10, धारा 11, धारा 12, धारा 13। तो धारा 11 जो है उसमें ये बताया गया है कि भाई वो जो नोडल एजेंसी होगी वो क्या होगी और नोडल एजेंसी कैसे काम करेगी। तो इसमें समझिए नोडल एजेंसी क्या होगी कि भाई जो जनजातीय मामलों से संबंधित भारत सरकार का जो मंत्रालय होता है वो क्या करता है, एक अधिकारी को अपॉइंट करता है और उसके उसमें जो है वो एक नोडल जो है वो एजेंसी या नोडल हिंदी में कहें अभिकरण जो है वो बनाया जाता है। और उसका उद्देश्य होता है कि भाई ये Act जो है वो हमने जो लागू किया है ये ठीक तरह से हुआ नहीं हुआ, इसमें जो इश्यूज हैं वो कैसे होंगे। फिर उसी नोडल एजेंसी की रिपोर्ट्स वगैरह भी आती हैं सरकार को, और फिर सरकार जो है वो निर्देश विर्देश जारी करती है धारा 12 के तहत। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो नोडल एजेंसी के बारे में धारा 11 में प्रावधान, ये आप याद रखिएगा पहला। ठीक है, 12 में केंद्र सरकार जो निर्देश जारी करेगी वो कि भाई वो नोडल एजेंसी वगैरह, और 14 में जो है वो नियम बनाने की शक्ति। तो ये बहुत छोटा सा अधिनियम है, मुझे लगता है कि कोई आ, बहुत ज्यादा हाय तोबा वाला नहीं है। तो इस तरह से मुझे लगता है कि आपको जो है प्रश्न जो है वो पूछे जाएंगे, इन्हीं में से कोई प्रश्न पूछा जाएगा। अब वो प्रश्न किस तरह का होगा, क्या होगा, वो आपको देखना है। तो मुझे मतलब मेरा ही इतना मानना है कि आपको प्रश्न ऐसे आएंगे जैसे मैंने अभी आपको जो है बता दी, इस तरह के प्रश्न। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं, ईश्वर करे कि आपको सबको सफलता मिले, यही विश्वास के साथ। मंडे या ट्यूसडे जो भी एक या दो दिन के बाद समय मिलेगा तो आपको जो अगली यूनिट्स हैं उसके भी हम टेस्ट बनाकर डाल देंगे, और पूरा विश्वास है कि काफी कुछ हेल्पफुल होंगे एग्जाम में आपको। चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद आज की इस क्लास के लिए सभी को।